Hello friends, मैं गुंजन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज का इस वीडियो में मैं आपको शेगांव की कचौड़ी के बारे में बता रही हूँ। ये महाराष्ट्र का बहुत ही फेमस कचौड़ी है। सो एकदम मार्केट जैसी शेगांव की कचौड़ी आप घर पे भी बना सकते हैं। सो चलिए देखते हैं इस वीडियो को। सो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे मूंग का दाल लिया है। इसे मैंने दो से तीन घंटे पानी में भिगो कर रखा है और ये काफ़ी अच्छे से भीग चुका है। सो पानी से निकाल कर इसे आप ब्लेंडिंग जार में डाल दीजिए और इसे दरदरा पीस लीजिए। बारीक पेस्ट नहीं बनाना है हमें। तो आप देख सकते हैं ये दरदरा पीस के तैयार हो चुका है। अब हम गैस को ऑन करेंगे और उस पर एक पैन चढ़ाएंगे। सो आप देखिए, मैंने यहाँ पे सौंफ लिया है, साबुत धनिया है और जीरा है। इन सबको हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो पैन गर्म होने पे आप इसे अच्छे से डाल लीजिए और इसे ड्राई रोस्ट कर लीजिए। सो देखिए, ये काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसे क्रश करना है। तो अब हम इसे इस बर्तन में निकाल लेंगे और इसे क्रश कर देंगे। तो देखिए, ये काफ़ी अच्छे तरीके से हमारे मसाले जो है क्रश हो चुका है। अब हम उसी बर्तन में देखिए चार से पाँच लहसुन की कली ली है और दो कम तीखी मिर्च लिया है। इसे भी हमें क्रश करना है। सो देखिए, क्रश हो चुका है ये। अब हम इसे भी एक प्लेट में निकाल देंगे। सो देखिए, हमारा मसाला दोनों तैयार हो चुका है। अब हम फिर से पैन को गरम कर देंगे और उसमें अपना कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। सो दो से तीन चम्मच आप कुकिंग ऑयल डाल लीजिए। ऑयल को गर्म होने के बाद आप इसमें एक पिंच हींग डाल लीजिए और उसके बाद जो हमने मसाले क्रश किया था उसको डाल लीजिए और इसे आप कुछ सेकंड्स के लिए भून लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे मैं लहसुन और मिर्च का जो मैंने क्रश किया था वो भी डाल देंगे इसमें और इसे भी आप आधे मिनट के लिए अच्छे से भून लीजिए। और उसके बाद छोटी चम्मच हल्दी और एक छोटी चम्मच तीखी मिर्च डाल लीजिए और इसे भी आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सो देखिए, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चीनी लिया है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। सो थोड़ा सा चीनी डाल लीजिए। और देखिए, एकदम छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला है। इन सबको भी आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद जो दाल हमने पीसा था उसको भी आप डाल लीजिए और इन सबको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए। सो मिक्स करने के बाद देखिए, मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर लिया है, यानी आमचूर पाउडर। इसे भी आप दाल के साथ मिक्स कर दीजिए और उसके बाद स्वादानुसार आप नमक डाल लीजिए।
सो देखिए मैंने यहाँ पे नमक डाल लिया है और इस दाल को आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे पका लीजिए। तो आप दो बार लगभग थोड़ा सा पानी डालकर इसे आप पका सकते हैं। सो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है और गैस का फ्लेम लो ही रखिए। फिर इसे आप ढककर आप इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लीजिए। तो जब तक हमारा दाल पकता है हम यहाँ सूजी को भिगा देंगे। सो देखिए एक कटोरी मैंने यहाँ पे बारीक वाला रवा लिया है यानी सूजी, और इसमें आप पानी डालकर इसे दस मिनट तक अच्छे से भीगने के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये काफ़ी अच्छे से भीग जाए। देखिए हमारा यहाँ पे दाल काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो इस सबको आप अच्छे से अभी मिक्स कर दीजिए। उसके बाद हरा धनिया डाल दीजिए और गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। सो देखिए मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इन सबको आप थोड़े ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। सो अब हम आटा लगाते हैं। सो देखिए सूजी हमारा काफ़ी अच्छे से फूल गया है। सो देखिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी मैदा लिया है। अब हम घी को गरम करेंगे। सो एक चम्मच घी लेके इसे आप गरम कर लीजिए और इस मैदा में डाल दीजिए। हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे, ध्यान से ही नमक हमारा फिलिंग में भी है। और इसे आप काफ़ी सावधानी से मिक्स कीजिए। घी हमारा गरम है और मिक्स करने के बाद इसमें आप एक कटोरी जो हमने सूजी फूलने के दिया था वो भी डाल दीजिए और अच्छे से आटे को गूँथ लेना है। अगर आपको और पानी का ज़रूरत है तो थोड़ा सा आप पानी लेके इसे आप अच्छे से गूँथ लीजिए। सो देखिए मैंने यहाँ पे आटा लगा दिया है। ना ज़्यादा आप कड़क रखिए आटे को, ना आप ज़्यादा गीला कीजिए। अब हम इसे ढक के दस से पंद्रह मिनट तक के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा आटा सेट हो जाए। जब तक हमारा आटा सेट होता है तब हम चटनी बना लेते हैं इसके लिए। सो देखिए एक ब्लेंडिंग जार लीजिए और उसमें हरा धनिया डाल लीजिए। हरा धनिया आप काट के डालिए। और यहाँ पे मैंने तीन से चार लहसुन की कली ली है और देखिए आधा प्याज लिया है मैंने यहाँ पे और एक इंच अदरक का टुकड़ा। और यहाँ पे मैंने तीखी मिर्च ली है। सो दो से तीन मैंने यहाँ पे तीखी मिर्च ली है, आप चाहे तो कम तीखी मिर्च भी ले सकते हैं। और दो चम्मच यहाँ पे मैंने दही लिया है और स्वादानुसार नमक। इन सब को बिना पानी डाले अच्छे से पेस्ट बना लेना है। सो देखिए हमारा ये चटनी बनके तैयार हो गया है। यहाँ पे आप नमक को एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल देंगे। सो देखिए आटा हमारा सेट हो चुका है और ये अब फिलिंग्स भी ठंडा हो चुका है। आटे को एक बार अच्छे से मसल लीजिए और उसके बाद आटे का एक छोटा सा टुकड़ा लीजिए और एक साइज़ का आप लोई काट लीजिए ताकि कचौड़ी आपका एक साइज़ का बने। सो एक लोई को अपने हाथ में लीजिए और उसे दोनों अंगूठों की मदद से अंदर की ओर पुश कीजिए। देखिए आप वीडियो में देख सकते हैं कुछ इस तरह से। और ये एक कटोरी के रूप में आ जाएगा। तो इसमें आप फिलिंग्स को भर दीजिए और उंगली से दबाते हुए इसके किनारों को बंद कर लीजिए। तो इसमें हमारा मसाला काफ़ी अच्छे से भर चुका है। तो इसी तरह से आप सारे के साथ कर लीजिए। तो अब हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। ज़्यादा आपको जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो आपकी ये जो है फट जाएगी। तेल गरम हो इसे चेक करने के लिए आप थोड़ा सा आटा का टुकड़ा लीजिए और ये जब ऊपर आ जाए तो हमारा ये कचौरी बनाने के लिए तेल एकदम रेडी है। तो तेल में अब हम इसे डाल देंगे। सो देखिए हमारा कचौरी काफ़ी अच्छी तरह से फूल चुका है। इसे आप दोनों तरफ से गोल्डन होने तक अच्छे से पका लीजिए। सो देखिए हमारे यहाँ पे गोल्डन हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में टिश्यू पर निकाल लेंगे। सो दिखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। देखिए मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी भी है और कितना सॉफ्ट भी है। सो अंदर में भी फीलिंग्स देख रहे हैं, चारों तरफ अच्छे से फैल चुका है। इसे आप हरी मिर्च और चटनी के साथ सर्व करें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरे और भी वीडियोस को देखने के लिए इस लिंक पे क्लिक करें। Thank you.